Hello friends, आज की मूवी एक true story पर based है हमें इस मूवी में बहुत ही beautiful friendship दिखाई गई है इसके IMDb rating 8.5 है और लोगों बहुत ही पसना आई है Untouchable से 2011 की एक French मूवी है तो चलिए directly start करते है मूवी start होती है और हमें गाड़ी में फिलिप और डिल्स दिखते है डिल्स गाड़ी चला रहा होता है ये रात में ड्राइव के लिए बहार आयो हुए होते है ये एक signal पर पहुचते हैं उनके सावने बहुत सारी गाड़िया होती है इन्हें wait करना अच्छा नहीं लगता डिल्स फिर wrong side से गाड़ियों के लाइन तोड़ कर आगे पहुच जाता है डिल्स को fast गाड़ी चलाना अच्छा लगता है सीटी से भी वो ऐसे ही चला रहा होता है इसे एक पुलिस spot कर लेता है और सायरन बज़ा लेता है इसका मतलब है कि अब इसे pull over करना पड़ेगा डिल्स फिलिप को देखता है और कहता है कि अगर तुम कहोगे तो इससे में अपना पीचा छोड़वा सकता हो ये 100 डॉलर्स की bet लगाते है ये बहुत ही fast गाड़ी चलाता है टनल्स वेगरा से अलग-अलग रस्ते लेकर एक जगा पर आ जाता है ये बहुत ही खुश हो जाता है ये celebrate करने लग जाता है कि इसने पुलिस को जलावा दे दिया है ये एक जगा पर पहुँच जाता है और तब पुलिस इससे घेर लिती है फिलिप इस पर बहुत ही हसने लग जाता है डिल्स अब बेट हार चुका है तब और एक बेट उसे लगानी है वो कहता है कि मैं इस पुलिस से हमें एक special lift दिलवा सकता हूँ इनकी बेट लग जाती है और इस पार दो दोसक की ये बेट होती है फिलिप कहता है कि तुम हार जाओगे जब डिल्स गाड़ी से बाहर आता है तो पुलिस उसे handcuff विगरा कर लेती है फिलिप को भी गाड़ी से बाहर निकलने के लिए बोलती है डिल्स कहता है कि ये बाहर निकल नहीं सकता ये handicapped है इसकी wheelchair पीछे पड़ी हुई है जब पुलिस से चेक करती है डिल्स फिलिप बोलने लगता है कि इसे मैं hospital लेकर जा रहा था तुमने जो हमें रोका है इसे इसकी condition बहुत ही worse हो रही है इसे fits आ रहे थे पुलिस जब फिलिप को देखती है तो फिलिप में नाटक करने लग जाता है उसके मुझसे foam आ रहे है इसा वो सब नाटक करता है पुलिस सब डर जाती है फिलिप और भी pressure बनाता है वो कहता है अब हम late हो चुके है ये तुमारे वज़े से मर सकता है पुलिस फिर उसे बोलते है हम तुमें एक special lift देंगे वो इने protection देंकर hospital तक छोड़ देते है फिलिप और रिल्स हस्ते हस्ते hospital तक आ जाते है जब पुलिस वहाँ से चली जाती है और इनकी stage राती है यहाँ से गाड़ी भगा कर वो चले जाते है यह जो हमारा scene था एक future का scene था अब हमें पास दिखाए जाएगा एक job interview चल रही होती है यह हमें दिखता है यह job interview फिलिप के caretaker के लिए होती है फिलिप handicapped है उसे एक permanent caretaker की ज़रुवत होती है अपनी एक beautiful assistant के साथ यह बहुत सारी interviews ले रहा होता है जो भी सब interview देने के लिए आये होती है यह बहुत ही जादा qualified होती है इस interview में deals भी आये होता है deals के पास इसकी खुछ भी knowledge नहीं होती इसको पता होता है कि इसका job नहीं लगने वाला तो वो wait नहीं करता और अंदर आ जाता है और अंदर फिलिप से कहता है मुझे सिर्फ sign चाहिए उसे benefit चाहिए होता है इसके बास already दो rejection होते है अगर इसको तीन rejection मिल गए तो सरकार इसे जरा पैसे देगी और इसे unemployment benefit मिल सकते है deals केता है कि मुझे पता है कि मुझे job नहीं मिलने वाला तो मुझे जल से जल यह sign दे दो फिलिप इसे बात करने लग जाता है उसे music के बारे में वो पूछता है इन दोनों की music की taste होती है यह बहुत ही अलग अलग होती है पर एक artist को यह दोनों जानती है एक healthy debit के बाद फिलिप कहता है कि मैं तुम्हें sign नहीं दे सकता फिलिप के हाथ भी काम नहीं करते तो कहता है कि कल तुम्हें आ जाओ कल में तुम्हें sign दे दूँगा फिलिप डिल्स से पूछ लेता है कि अगर तुम्हें job करना होगा तुम्हारा कोई motivation है यहाँ job करने के लिए वो कहता है कि तुम्हारी assistant मेरे लिए motivation है ये असिस्टन डिल्स पर बिलेव नहीं करती, ये बहुत ही ज़ादा स्टेट फॉरोड होता है फिर में डिल्स अपने घर आता हो दीखता है उसके घर पर बहुत सारे बच्चे होते हैं और ये सब इसके ब्रदर एंसिस्टर्स होते हैं जब एक खिड़की से देखता है, तो इसका एक छोटा बदर स्टीट गैंग्स में इनवल होता है इसे कन्फरेंट करनाओ कोशिष करता है पर इसका छोटा बदर उसी कुछ भी नहीं बदाता जब रात होती है, तो डिल्स की एंड वहा थी है उसकी एंडोischen बूच्छती है, तुम कहा थे रिल्स कहता है कि वैकेशन में था वो उस पर चिर जाती है, और कहती ही कि छे मैने अगि मुझे पता है किसे वैकेशन में तुम गए थे एक्च्विल में डिल्स ब्रिजर में गए अगी होता है कि अब तुम इस घर से निकल जाओ मैं तुम्हारी responsibility नहीं ले सकती डिल्स भी वहाँ जी चला जाता है अपने friends के साथ hangout करता है next दिन फिर फिलिप के बास आ जाता है घर में जब आता है तो फिलिप की assistant पर फिर से line मारता है फिलिप की एक servant इसे पुरा घर दिखाती है डिल्स केता है कि मुझे सिर्फ लेटर चाहिए मुझे घर दिखाने कोई भी ज़रूरत नहीं है servant केती कि फिलिप ने मुझे बताया है कि तुम पुरी house tour देनी है वो से एक room में लेकर आती है यह बहुत ही शांदा room होता है इसे bathroom वेगरा दिखा दिखा दिए यह room देखकर इसे बहुत ही अच्छा लगता है जब bathroom देखता है तो यह believe नहीं कर पाता कि इतना अच्छा भी bathroom हो सकता है servant फिर डिल्स को फिलिप के पास लेकर आती है फिलिप उसे कहता है तुम्हार लेटर है वहाँ डिल्स उठा लेता है जाते जाते फिलिप उसे रोग लेता है उसे कहता है कि क्या तुम hard work कर सकते हो क्या ऐसे ही तुम्हें सरकारी benefit पर जीना अच्छा लगता है फिलिप handicap रता है तो उस पर वो जोग करता है क्या तुम्हें भी लोग को और depend रहना अच्छा लगता है फिलिप फिर उसे job offer देता है वो कहता है कि एक मन्त के लिए मैं तुम्हें try करना चाहता हो उसे चिडाने के लिए के लिए कि मैं साथ लगाता हू कि तुम दो week तक भी नहीं रुक हुए अब डिल्स के बाद जादा better option नहीं है तो यह job ले लेता है थोड़े देर बाद फिलिप की डॉक्टर फिलिप को मसाज दे रहे होती है डिल्स को भी यह मसाज सिखाय जाता है यह उसे बहुत ही boring लगता है तो वहाँ सो जाता है यह उसे डाटती है और यह सब मसाज करवाने के लिए बोलती है डिल्स को वीलचेर पर बिटाता है उसे shower में लेकर जाता है उसे शाम्पू का अगरा लगा रहा होता है तो वो कहता है कि यह तो foam ही नहीं बन रहा फिलिप की डॉक्टर के दिये कि यह पर का शाम्पू है डिल्स को यह बहुत ही अजब लगता है कैसा कैसे हो सकता है पर के लिए अलग शाम्पू, सर के लिए अलग शाम्पू फिलिप की बात complete होने के बाद डिल्स को उसे एक stocking पहनानी होती है यह लड़क्या पहन दिये और यह फिलिप पहन रहा है तो इसे बहुत weird लगता है यह फिलिप से पूछ लेता है कि यह तो लड़क्या पहन दिये ये तुम क्यों बेंड रहे हो वो कहता है ये मेरे पेर को रिलाक्स करने में हल्क परता है वहाँ ग्लोस भी पड़े हो गते है डिल्स सर्वंट से पुछता है कि ये ग्लोस किसके लिए है इस सर्वंट उसे बता थी कि उसकी जो शीट है वो तुमें निकालनी पड़ेगी डिल्स इस पर बहुत ही uncomfortable हो जाता है और कहता है कि यह कभी मैं नहीं करूँगा यह इसके लिए impossible होता है रात में डिल्स टेरेस पर होता है तो फिलिप की बेटी और उसका boyfriend वहाता है डिल्स उन दोनों में वहाँ से निकल जाने के लिए बोलता है निक्स दिन डिल्स जब फिलिप का मसाज कर रहा होता है तो गलसे से hot coffee उस पर गिर जाती है फिलिप को कुछ sensation बेर में नहीं होते है तो उसे कुछ महसूस नहीं होता यह डिल्स को बहुत ही amazing लगता है तो और भी coffee उस पर गिराता है यह डॉक्टर देख लेती है और उसे बहुत डाटती है वो कहती है कि वो जल सकता है फिलिप भी यह देखता है और उस पर हसता है अब next scene में फिलिप के जो सब letters आये होते है इनको वो सब sort कर रहे होते है इसमें एक massage service का भी होता है रिल्स उसे दिखाता है तो फिलिप उसे dustbin में डालने के लिए बोलता है फिलिप यह अपने रियर रख लेता है एक special letter भी आ होता है जो फिलिप उसे एक personal fan में रखने के लिए बोलता है जब रिल्स फिलिप को खाना खिला रहा होता है तो फिलिप की असिस्टन भी भाहा आती है उससे देखने लग जाता है और फिलिप के आख में खाना जा रहा होता है रिल्स को हमें शयादी ने रहता कि फिलिप हैंडिकापट है इसे फोन भी दूर से ही देता है कि वो पिकप कर सके फिर उसे याद patा है कि अरे इसके तो हाथ काम नहीं करते है इसी तरह से इन दोनों की जो रिलेशंशिप होती है यह डेवलोप हो जाती है स्लोली स्लोली डिल्स काम करना सीख रहा होता है जो मसाज का कूपन उसने रखा था वो अपने लिए मंगवा लेता है जो बाट टब था यह से बहुत जादा एंजॉय करता है इसकी यहां की जो लाइफ होती है इसका पुरा फायदा उठा रहा होता है वो गाना लगा कर बात कर रहा होता है तो बेबी मॉनिटर में फिलिप की आवाज आती है पर इसे कुछ भी सुनाएं नहीं देती है फिलिप को आज बाहर जाना होता है एक वैन होती है जिसमें फिलिप बैटने वाला होता है ये रेस कार खोलता है और इसमें फिलिप को बिटाता है ये जब डोर खोलते है तो वहाँ एक नेबर की गाड़ी पार्क ही होती है फिलिप कही भी जार नहीं सकता तो ये नेबर हमेशे याप पार्क करकर चला जाता है यह नेबर गाड़ी में बिटा होता है, रिल्स को अब situation पता है, तो उठता है और इसे दमकाता है, इसके collar pocket ता है और sign के पास लेकर आता है, उसे दिखाता है और कहता है, यहाँ no parking है, यहाँ मुझे तुम फिर से नहीं दिखने चाहिए, फिलिप एक 8 गालेर में फिर आता है यहाँ एक painting होती है, जिस पर लगता है कि सिर्फ blood छिटकाया गया है, इसके price saleswoman जब बताती है, तो यह बहुत ही जादा होती है, डिल्स इस पर मज़ाग करने लग जाता है, वो कहता है, यह से painting तो मैं भी बना सकता हो, फिलिप उसे समझाने कोशिश करता है, कि यह art है, art हम जहाँ से आये है, और हमारा world, इसमें एक bridge होता है, इस bridge का यह एक doorway है, डिल्स कहता है कि मुझे 50 dollars दो, कैसा भी doorway हमें open करकर रख दूंगा, डिल्स चोकलेट खा रहा होता है, तो फिलिप उसे पूछता है, कि मुझे भी यह चोकलेट दो, उसे कहता है, अपने हाथ से ले ल यह जो तुम्हारा नया care ticker है, यह मुझे ज़रा गलत लग रहा है, इसका background check मैंने किया है, तो यह prison में चा चुका है, यह robbery की इलजाम में prison में गया था, तुम्हारे जो हालत है, इसमें तुम्हें किसी को भी घर में नहीं रखना चाहिए, फिलिप कहता है कि मुझे इससे पड़ता, वो strong है और मैं handicap 2, इससे मुझे treat नहीं करता, यह कभी कभी तो भूल भी जाता है कि मैं handicap 2, यह मेरी तरफ दया से नहीं देखता और एक friend की तरह मुझे treat करता है, इसके बाद नेक सीन में दिखा गया है, डिल्स घर में होता है, और फिलिप की जो assistant होती है, उसे अ पहा से वो चली जाती है, निज दिन रात में दिल्स और फिलिप की जो servant होती है, यह dinner कर रहे होते है, फिलिप अपने assistant से एक letter लिखवा रहा होता है, चुपे भी monitor होता है, इसमें फिलिप की आवाज हमेशा उसे आती रहती है, एक personal letter यह लिख रहा होता है, यह monitor फिर servant उसे बंक करने के लिए पोलती है, इस letter के बारे में दिल्स पुछता है, कि यह कैसे letter है, servant कहती है, कि एक औरत को letter लिखता है, इनके जो relationship होती है, यह सिर्फ letter के through चल रही होती है, दिल्स को बहुत ही आजिब लगता है, वो फिर इस servant का मजग नहीं लग जाता है, कहता है, यह जो फिलिप को बहुत ही जादा तकलिफ होने लग जाती है, उसे सास लेने में तकलिफ हो रही होती है, दिल्स वहाँ जाता है, धंड़ा पानी का cloth उस पर रखता है, इसे जरा बाहर जाना होता है, यह wheelchair पर इसे शेहर जरा खुमा कर लाता है, फिलिप कहता है कि अब मुझे बह करना अच्छा लगेगा, फिलिप लड़कियों को देखता है और कहता है कि यह करना मुझे अच्छा लगेगा, डिल्स कहता है और हसता है, यह तो सब को करने में अच्छा लगता है, दिल्स को फिर एक सवाल आता है, तुमारे जो पूरी body है यह paralyzed है, तो तुम केसे कुछ कर सकते हो, फिलिप कहता है कि मेरे उपर नहीं है, जब work करना होता है, यह work कर सकता है, फिर भी मुझे आरा उस्टोने के लिए ears है, अगर मेरे ears को को कोई हाथ लगाता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, डिल्स इस पर बहुत ही हसता है, फिलिप को थन लग रही होती ह और डिल्स सिगरेट पी रहा होता है, तो इस सिगरेट उसके मुझे हो दे देता है, यह सिगरेट पीकर वो स्टोन हो जाता है, फिर एक होटेल में आते हुए में दीखते है, फिलिप को अपनी वाइफ की याद आती है, वो केता है कि वो बहुत ही ब्यूटिफुल थी, मैं थी जाधा डिफिकल्ट है, वो बहुत बार ट्राइ किया था, पर कभी भी इनने बेटा या बेटी कुछ भी नहीं हुए थे, इसलिए इन दोनोंने एक बेटी को अड़प कर लिया था, रिल्स सिगरेट को कहा रहा होता है, बेटर को कहता है कि बहुत ही घटिया केक है, यह मेल्ट हो रहा है, इसने मोल्टनी के एक मंगवाय होता है, तो इस पर फिलिप हसने लग जाता है, फिलिप की वाइफ एक्सिडन में मर गई थी, फिर भी फिलिप को बेरेग्रेडिंग करना बहुत ही आच्छा लगता है, वो कहता है कि हवा में मैं जब होता हूँ, तो अच्छा लगता है, उससे पुछता है कि वो कहा है, उसकी सिस्टर को इस संडे के बारे में कुझी पता नहीं होता, डिल्स का जो बदर है, ये पकड़ा जा चुका है क्योंकि ये ड्रग्स डील कर रहाता, पुलिस के पास ये डिल्स उससे चुड़वा कर बाहर लेकर रहत है, उसे जड़ा धमकता है कि तुम्हें फिर से इसा नहीं करोगे, पर उसका ब्रदर इसके कुछ भी नहीं सुनता, अब नेक्स दिन फिलिप फिर से उस औरत को लेटर लिख रहता है, जिससे वह हमेशा लिखता है, इस बार डिल्स भी बहा होता है, जब लेटर रहता है कि तुम्हें उसे call करना चाहिए, मिलने के लिए उसे बुलवाना चाहिए फिलिप डरा हुआ होता है पर डिल्स उसे confidence देता है वो directly phone लगा देता है और फिलिप के कान पर रख देता है फिलिप और वो और अरत फिर बात करने ले जाते है और इन में बहुत ही अच्छी relationship phone पर ही develop हो जाती है नेक सिन में फिलिप और डिल्स यह दोनों opera आये हुए है डिल्स जब यह opera दिखता है तो यह जाड का costume बैना हुआ आदमी sing कर रहाता है इस singing उसे बहुत ही आजिब लगती है और इस पर यह बहुत ही हसता है इस आदमी का यह बहुत मज़ा गोडाता है फिलिप भी इसको enjoy करता है जिस औरत से फिलिप बात करता है उसे फिलिप का एक photo पी चाहिए फिलिप यह photo send करने के लिए बहुत ही uncomfortable लता है डिल्स उसे बोलता है तुम handicapped हो इसे उसे फरक नहीं पड़ेगा तुम 6 महिने तक सिर्फ रेडर से बात कर रहे थे उसका मन साप है तुम जैसे हो वैसे तुमें वह accept कर लेगी और एक plus point है कि तुम बहुत ही रीच हो फिलिप कहता है कि हमारी जो relationship है यह intellect चो ले फिलिप फिर उसकी wheelchair पर की ही photo send करने वाला होता है रात जब होती है तो डिल्स अपने room में painting कर रहा होता है जैसी painting art gallery में उसने देखी थी उसी तरह से अगर वो painting कर लेगा तो वो भी sell कर सकता है ऐसा उसे लगता है फिलिप के daughter वहां जाती है इसकी painting बहुत ही personal होती है तो उसे पार निकल देता है यह वहां से जाने रहे होती और बत्तमीजी से उसे पेश आती है इस पर डिल्स बहुत ही चीट जाता है और फिलिप के पास आ जाता है यह उसे कहता है तुम्हारी चो daughter यह बहुत ही बत्तमीज हो चुकी है तुमने मुझे hire किया है कि मैं तुम्हें help कर सकता हूँ मैं इसे ज़रा 2-4 जापड़ गरा लगा कर सीधी कर सकता हूँ जिस तरह से हमसे पेश आती है यह हमें animals की तरह treat करती है यह बहुत ही बत्तमीज होती जा रही है फिलिप की servant भी वहा होती है तो फिलिप servant से बुछता है कि क्या यह सब कुछ सही है सर्वन भी कहती है कि उसे इसकी जरा जरूरत है फिलिप कहता है कि तुम कुछ भी मत करो मैं खुछ जाकर उसे डाट कराऊंगा फिलिप रात में अपना mind change कर लेता है जो photo से send करनी होती है इसमें जिसमें वो handicap नहीं है वो photo send कर देता है अपने में बहुत सारे दिन गुजरते हों दिखते है फिलिप और डिल्स में बहुत आची friendship बन चुकी है यह दोनों अपने अपने काम करते है डिल्स अपने painting बन काम करता है अलग-अलग जगा जाते हैं और बहुत ही मजा करते है फिलिप भी अपने बेटी को सिधा करने के लिए थोड़ो सा उसे दाठ देता है अब डिल्स ने अपने painting खतम कर ली है तो सब लोगों को दिखाता है असिस्टन को भी दिखाता है तो असिस्टन को यह पसन आता है उसे किस करने कोशिश करता है पूर से एक जपाड लगा कर वहाँ से चली जाती है डिल्स फिलिप को स्नो में लेकर जाता है उसे मसाज करवाता है सिगरेट बिलाता है यह दोनों बहुत ज़ादा एंजोई करते है अब फिलिप का पर्दी आता है इसकी जो सब फैमिली होती है यह उसे देखने के लिए आती है फिलिप डिल्स से कहता है कि एक फॉर्मेलेटी कम्प्रिट करने के लिए आती है साल में एक बार में जिन्दा हूँ या मर चुका यह देखने के लिए वो आ जाती है इसके लिए हर साल सप्राइज्ट बर्दे पार्टी ये अरेंज करते है जब ए घर आते हैं सब रिलेट्वूस वहाँ आये हुए होते है इन्होंने प्राइवेट मुजिशियन्स पुलाया होते है और ये सब गाना सुन रहे होते है डिल्स वहाँ सोट वगेरा पहन कराता है फिलिप की जो असिस्टन होती है उसके पास उसे बैठना होता है सब लोग को उठा देता है और उसके पास वो बैठ जाता है ये असिस्टन उसे कॉमलिवेंट करती है वो कहती है तुम बराक ओवामा की तरह लग रहे हो फिलिप इस वर बहुत ही खोश हो जाता है जब ये खतम हो जाता है तो घरवेंगों घुमता है फिलिप के जो बैठी होती है वो रो रही होती है उससे पुछता है कि क्या हुआ है वो कहती है कि जो मेरा बॉइफरेंट था उससे मेरा ब्रेक अप हो चुका है उसने मुझे बहुत गंदी-गंदी कालिया दी है वो उसे बॉलती है, इन्हें पैसे दूँगी तुम जाकर उसे धमका कराओ मुझे माफे मागने के लिए बोलो डिल्स उसके लिए मना गज़ता है डिल्स उसे कहता है, मुझे तुम क्या समझती हो जटे-जटे वो जोक करता है और बोचता है कितने पैसे तुम मुझे दोगी जोक करकर वहाँ से चला जाता है फिलिप की बड़्डी बाटी में उसका एक बेस्ट फ्रेंड भी आया हुआता है इस फ्रेंड को डिल्स की पेंटिंग दिखाता है फिलिक अपने फ्रेंड को बोलता है तुम्हें ये पेंटिंग बाय करनी चाहिए इसकी 11,000 कीमत उसे बताता है इसका फ्रेंड बोलता है कि नया आर्टिस्ट है मुझे बाय करना चाहिए या नहीं ये मुझे जारा समझ में नहीं आ रहा पर तुमारे जो चॉइस है ये बहुत इसे ही है इसकी प्राइस डेबल भी हो सकती है वो अपने फ्रेंड पर ट्रेस्ट करता है और ये पेंटिंग बाय कर लेता है अब इस पार्टी में डिल्स सर्वन्ट से पूछ रहाता है ये जो फिलिप की असिस्टन्ट है क्या इसकी कोई रिलेशन्शीप है ये सर्वन्ट केती है क्योषकी रिलेशन्शीप है पर ये आन ओफ उन अफ होती रहती है ये देट सालों से चल रही है डिस्ट को लगता है कि अभी भी उसके लिए बहुत जाते चांसे से फिलिप क्लासिकल म्यूजिक सुन रहाता है दिल्स भी बहाता है और इस म्यूजिक का खूब मजा गोड़ाता है उसे लगता है कि Tom and Jerry जिसा ये म्यूजिक है जिस बहुर हो जाता है अपना पॉप म्यूजिक चलाता है और वहां खूब नाशता है आज का दिन इन दोनों के लिए बहुत ही enjoyful होता है रात में जो ओरत होती है उसने एक लेटर फिलिप को लिखा होता है और उसमें उसका photo उसने दिया होता है फिलिप ज़र देखता है तो उसे बहुत पसन आती है डिल्स भी कहता है कि बहुत सही है इस ओरत में फिलिप को उसे मिलने के लिए बुलवा आता है जब मिलने का दिन आता है तो फिलिप बहुत सारे आउटफिट ट्राइ करता है बहुत ही नर्वस होता है फिलिप के डॉटर का एक्स बॉइफरेंट होता है उसे दमका कर डिल्स आता है उसे माफी मागने के लिए बोल देता है जब फिलिप रेस्टार में उस औरत से मिलने के लिए आता है तो बहुत देर हो जाती है फिर भी वो नहीं आदी रात हो जाती है तो इसे बहुत बुरा लगता है और ड्रंक हो जाता है यह डिल्स को कॉल कर देता है वो कहता है कि हमें जरा घुमने के लिए बाहर जाना है एरपोर्ट पर उसे वो लेकर जाता है यह दोनों फिलिप के प्राइवेट जेट में बैट जाते है एक दुसरी जगा आप जाने वाले होते है जिल्स बहुत ही डरा होता है वो कहता है कि तुम्हारा लग बहुत ही खराब है तुम पैरलाइस्ट हो तुम्हारी वाइब भी मर चुकी है तुम्हारे साथ ही यही सब एक्सिडेंट होते है मुझे तुम्हारे साथ नहीं मरना यह बहुत ही डर चुका होते है तो उसमें बोल रहा होते है आकाश में जब वो बहुच जाते है जब clouds का ज़रा turbulence आता है डिल्स ज़र जाता है तो बुचता है यह क्या था फिलिप कहता है कि हमारा few dance टूट चुका है वो से बोलता है कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत बोलो फिलिप डिल्स को comfortable महसूस कराने के लिए उसे एक involve देता है इसमें pending की 11,000 डॉलर होते है यह फिर हमें एक जगा पर आये हुए यह दिखता है यहाँ सब लोग paragliding कर रहे होते है फिलिप एक instructor के साथ यह paragliding करने के लिए आगे चला जाता है डिल्स को भी force करता है और डिल्स भी इसका उमज़ा उठाता है यह बहुत ही enjoyable weekend spend करकर घर आजाते है घर आने के बाद डिल्स का जो ब्रदर होता है यह वहाँ आये होता है डिल्स का ब्रदर अब घर नहीं जा सकता क्योंकि जो gang थी इसके साथ उसका कुछ गड़बर हो चुका है अगर यह घर गया तो इसे वह मा सकते है डिल्स इसे देखता है उसे उपर लेकर जाता है इसे बहुत डाटता है अब इस situation को उसे control करना पड़ेगा नीचे जब डिल्स आता है तो फिलिप और यह दोनों बात करते है फिलिप उससे बूशता है कि यह कौन है डिल्स कहता है कि मेरा ब्रदर है पर यह ज़रा complicated है एक्च्वल में इसके मदर और फादर थे और दोनों मर गए थे इसके बाद इसकी एंट और अंकल इननों इसे पाला था इनके बहुत सारे बच्चे थे और फिलिप की sisters वेगरा इन सब को लेकर वो एक ही घर में रह रहे थे इसकी अंकल भी मर के थे इसकी एंटी थी जो इन सब को समालती थी डिल्स के और भी कजन थे यह सब मिलकर एक घर में रहने लग गए डिल्स के उपर अब उसके ब्रदर की responsibility है उसे अपने family को time देना चाहिए इसी वज़े से फेजब उसे केता है कि कब तक तुम मुझे help करती रहोगे तुम जिन्दगी पर यह job नहीं कर सकते है तुम्हें अपने लिए एक अच्छा job ढूना चाहिए तुम्हें जब तक job नहीं मिल जाता तब तक मैं एक later sign करने के लिए ready हूँ जिसमें अनिंप्लाइड है यह दिखाय जाएगा अब डिल्स भी इसके लिए मान जाता है जिस दिन वो घस्टे जा रहाता है तो assistant से वो face से मिलता है assistant के साथ उसके फियान से होती है यह actual में एक lesbian होती है यह देखकर डिल्स को बहुत ही अच्छा लगता है उससे अब reason मिल चुका है कि assistant हमेशा उसे क्यों resist करती थी servant से भी मिलकर वहाँ से चला जाता है जाते वक्त neighbor को face से कहे कर जाता है तुम यहाँ पार्किंग नहीं कर सकते उसकी family से जब वो मिलता है तो उसकी family face से उसे अंदर ले रहीती है फिलिप के पास और एक नया caretaker अप है इसे थोड़ा भी पसन नहीं आता फिलिप को massage यह होता है तो इसका caretaker एक आदमी को बुलाता है फिलिप को यह देखकर हमेशा जो deals के साथ वो मजा करता था याद अतर रहता है के नया caretaker को बोलता है कि मुझे massage की ज़रूद नहीं है वो वहाँ से उसे जाने के लिए बोलता है वो उस पर हमेशा चीट जाता है नेक्स सीन में हमें टिल्स एक travel company में जॉब के लिए आया है यह हमें दिखता है वहाँ एक painting होती है जॉब इंटर्यू लेने वाले लेडी और इसमें इसमें एक bonding हो जाती है फिलिप को यह जॉब मिल जाता है एक दिन रात में फिलिप को बहुत ही जादा तकलिफ होने लग जाती है उसका caretaker उसे help करने के लिए आता है और फिलिप को उससे help नहीं चाहिए होती है अब जो servant होती है यह डिल्स को call कर देती है डिल्स वो आता है उसे drive के लिए लेकर जाता है जो मुवें फर्स scene हमें दिखाये गया था जिसमें फूलीस को जलाओ दे रहा था हॉस्पिटल में वो आ गए थे यह सब सीन अब यह हुए थे यह फिलिप को एक नहीं जगा लेकर जाता है फिलिप की दाड़ी बेड़ी होती है तो इसकी दाड़ी भी वो करता है इसकी दाड़ी करते वक्त इसकी mustache अलग-अलग तरिके से काटता है हीटलर जैसा लोग उसे दे देता है यह देखकर यह बहुत ही हसने लग जाते है इस दिन डिल्स फिलिप को एक अच्छे से रेस्टोरन में लेकर आता है यह दोनों जब बैट जाते हैं तो डिल्स कहता है कि आप मैं यहाँ से चले जाने वाला हूँ तुम्हें एक डेट पर यहाँ आये हुए हो जो आरत थी जो फिलिप से नहीं मिली थी उसी आरत के साथ उसकी डेट डिल्स ने अफिक्स की है डिल्स वहाँ से जाता हुए हमें दिखता है और उसकी जो लाइफ है इसे हो कंटिनू कर रहा है यही मुवी एंड हो जाती है और यहाँ हमें कुछ बताया जाता है इसके बाद फिलिप ने शादी कर ली है उसके दो बेटिया भी है डिल्स ने अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट किया उसकी भी शादी हो चुकी है और इसके तीन बच्चे है मुवी के लास्ट में हमें इन दोनों के रियल इमेज दिखाई जाती है यह अवे भी बहुत ही अच्छे फ्रेंड से और एक दूसरे से मिलते रहते है और इनकी लाइफ इसके बाद ही बहुत ही अच्छी है इस movie में बहुत ही अच्छी friendship हमें दिखाई गई थी अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्रेब कर दिजे bell notification icon भी दबा दिजे यानि कि आपको सब movies मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तबति के लिए धायंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए